नमस्कार दाएंगल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दिवयर आठोर चलिए नजर डालते इस वक्त की सुर्खियों पर संसर हमले की अठारवी बड़ से आज राश्टरपती रामनात कोविंद और पीम नरेंद्र मोधी ने शहीदो को दीश रधांज ली नारिक्ता संशोधन विधेयक को लेकर पूरोतर भारत में हाला तनाव फून असम में इंटरनेट और स्कूल बंध राश्टरपती ने दी बिलको मंदूरी उत्रप्रदेश के रामपुर में अफरत बच्चे की हत्या प्रेम प्रसंग के चलते बहन में अपने प्रेमी के साथ विलकर की हत्या प्रदेश में मौसम ने खाया पल्टा कई जगा ओला वरिष्टी मुख्यमंत्री अशोग गहलोत में ली अधिकारियों की बैठक मुकसान का आंकलन करने के देर में देश ब्रिटेन में आम सुनाव की नतीजया ने शुरू हो गय है शुरूआती नतीजों में ब्रिटिश पीम बोरिस जॉनसन की कंसरवेटिव पार्टी को 250 सीटों पर जीत मिली है हाला कि विपक्षी लेबर पार्टी को भी 183 सीटे में हासिल हुई है प्रधान मंतरी बोरिस जॉनसन ने शुरूआती नतीजों के बार ट्वीट कर जीत पर खुशी जताई उन्होंने कहा कि UK दुनिया का सबसे महान लोगतंतर है जिनोंने भी हमारे लिए वोट किया जो हमारे उमीदवार बने उन सब का शुक्रिया दूसरी और एक्जिट पोल में कंजरवेटिव पार्टी के बोरिस जॉनसन को बहुवत मिलता दिख रहा है एक्जिट पोल के नतीजों के मताबिक कंजरवेटिव पार्टी को 368 और लेबर पार्टी को 191 सीटे मिल सकती है चुनाव में पार्टी के लिए भारी हार की भविश्यवानी होने के बाद जेरिमी कॉर्बिन ने लेबर पार्टी के नेता के रूप में अपने इस्तीफे की घोशना की है राश्रपती रामनात कोविन ने उन लोगों को श्रधांजली दी जिनोंने 2001 में संसत पर हुए हमले में अपनी जान गवाई थी राश्रपती ने ट्वीट कर लिखा कि एक कृतार तराश्ट्र 2001 में इस दिन आतंगवादियों से संसत का बचाव करते हुए अपने प्राणों की आहुती देने वाले शहीदों के अनुकर्णिये शौर्य और साहस को सलाम करता है प्रधानमंत्री नरिंद्र मोधी ने अन्यसांसदों के साथ मिलकर 2001 में हुए संसत हमले में अपनी जान गवाने वाले शहीदों को श्रधांज लिदी संसप के कई सदस्यों ने उन लोगों को याद करते हुए ट्वीट किया है जो इस आतंगवादी हमले में मारे गए थे असम में स्कूलों और कॉलेजों को 22 दिसंबर तक के लिए बंद कर दिया गया है सेना और पुलिस की तैनाती के बाद भी प्रदशनकारी लगातार कर्फ्यू का उलंगन कर रहे हैं यहां तक कि उन पर प्रधानमंत्री नरिंद्र मोदी की अपील का भी कोई असर नहीं पड़ा प्रदशनकारियों ने यात्रियों से भरी एक ट्रेन में आग लगाने का भी प्रयास किया राजे में पुलिस फाइरिंग में अब तक 4 लोग मारे गए हैं और 9 अन्य घायल हो गए हैं इस बीच प्रशासन ने डिब्रुगर्ड में कर्फ्यू में 5 घंटे तक की धील दी है गुरुवार देररात राश्रुपती ने बिल पर दस्तकत कर दिये जिसके बाद इसने एक कानून का रूप ले लिया अब इसके बाद नागरिक्ता कानून 1955 में संबंदित संशोधन हो गया इससे तीन पड़ोसी इसलामी देशों पाकिस्तान, अफगानिस्तान और मांगला देश से धार्मिक प्रतार्णा का शिकार होकर भारत की शरण में आए गैर मुसलिम धर्मावलंबियों को आसानी से नागरिक्ता मिल सकेगी पंजाब, अश्यमंगाल और केरल के मुख्यमंत्रियों ने नागरिक्ता संशोधन विधयक को समविधान के खिलाफ बताया है उन्होंने इसे अपने अपने राज्यों में लागू नहीं करने का एलान किया है पंजाब की मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंग ने CAB वर National Register for Citizens दोनों को गलत बताया है कैप्टन ने कहा कि पंजाब किसी हालत में इस विधयक को मंजूर नहीं करेगा क्योंकि यह भी NRC की तरह लोगतंत्र की भावना के विप्रीत है संविधा कर्मचारियों को ग्रैचिटी पाने के लिए लगातार पात साल तक की नौकरी की शट से रहत मिल सकती है दरसल सरकार ऐसा ही एक बदलाव करने जा रही है यह बदलाव सामाजिक सुरक्षा संहिता विधयक 2019 का हिस्सा है जिसे हाल में लोकसभा में पेश किया गया है हाला कि सामान्य या स्थाई नौकरी पर ग्रैचिटी के लिए कम से कम पांच साल तक नौकरी करना अनिवार्य बना रहेगा विधयक को संसर के दोनों सदनों और राश्ट्रपती की मंजूरी मिलने के बाद यह बदलाव लागू हो जाएगा उतरब्रदेश के रामपुर के स्वार्थाना शेतर में साथ साल के बच्चे के अफरन के बाद उसकी हत्या कर दी गई पुलिस ने सर्विलांस की सहायता से मामले को सुल्चा लिया है दरसल मृतक बच्चे अंशु के घर के ही एक सदस्य ने प्रेम प्रसंग को छुपाने के लिए अपने भाई को ही रास्ते से हटवा दिया लड़की के प्रेमी ने अपने साथियों के साथ मिलकर प्रेमिका के भाई की निर्मम हत्या कर दी और उसके बाद मासूम के शव को दफना दिया जिसके बाद पुलिस को भटकाने के लिए मृतक के भाई को फोन कर 15 लाग के फिरौती भी मागी फिलहाल पुलिस ने घटा में प्रयोग किये गए मूबाइल नंबर को ट्रेस कर आरोपियों की धरपकट जिसमें दो हत्या आरोपियों को गिरफतार कर लिया है शेश आरोपियों की गिरफतारी का प्रयास पुलिस कर रही है उसकी ढोल भाई की और दस तारिक को फिर उनों में पुलिस कर दाया उनका वस्ता इस तरह से लाया पुलिस ने उस पर अभी उपंज कर लिया और उनकी रिष्तिदारी और जगह ठूड़ा कल जब पुलिस को यह लगा की साथ बर्स का बच्चा बहुत दूर नहीं जा सकता तो उन्होंने आस पास के गर्णी के खेत, नदी, नाले, कुई, ताला इन सब में जब पुलिस ग्रामिलों की मदस से, चोकेदारों की मदस से, चानबीन सुरू कियो तो साम को एक फोन आता है, गुमसुदा के भाई के फोन पर, जिसमें 15 लाग रुपए फिडवती की मान की जाती है यहीं से फुलिस को एक क्लिव लगा तुरंत, और जब उस पे हम लोगों ने सर्विलांस के माध्यम से काम सुरू किया तो लगा कि बहुत सातिर गएंगे, क्योंकि बहुत जारा, एक या दो कालों के लोगों कोई काल थी नहीं प्रदेश के कुछ स्थानों पर तेज बारिश के साथ ओला वरिष्टी से फसलों को नुकसान हुआ है ओला वरिष्टी से फसलों को हुए नुकसान के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अधिकारियों की मीटिंग ली मुख्यमंत्री ने मीटिंग में अधिकारियों से कहा कि ओला वरिष्टी से हुए खराबे की जाँच करके उन्हें राहत प्रदांग की जाए इस अंधर में उन्होंने मुख्य सचीव अतिरिक मुख्य सचीव वित के साथ बैठकी और तुरंट सर्वे कर नुकसान का आंकलन करने के निर्देश दिये देश में पश्चिम विक्षोप से गुरुवार को मौसम पलट गया राजधानी गुलावी नगर में गुरुवार राद बारिश होने से थंड और शुक्रवार सुबह कोहरे की जकड में नज़र आया सुबह सूर्य नहीं निकलने और बादल होने से लोग घरों में अलाव जलाए नज़र आया प्रदेश के नागोर, जुन्जनू, बीकानेर, गंगानगर, चूरू, सीकर और अलवर सहित कई जिलों में बारिश के साथ ओलाव रिष्टी हुई कई स्थानों पर 30-40 किलो मीटर प्रती घंटा की रफतार से थंडी हवाएं भी चली सीकर में नीम का थाना शेतर में माबेटे की मौत हो गई अलवर के कोट कासिम में सोनू और नीम राना में लीलू सिंग की भी मौत हो गई करीब 21 घंटे बाद वन विभाग ने पैंथर को पकड़ लिया पैंथर लाल कोठी इलाके में एक घर में बैटा था टीम ने उसे ट्रैंकुलाइस किया इससे पहले शुकरवार सुभे पैंथर SMS स्टेडियम के पीछे नजर आया था बाद में लाल कोठी इलाके में देखा गया यहां सर्च ऑपरेशन के दौरान पैंथर ने एक वन कर्मी पर हमला कर दिया था उसे अस्पिताल में भरती करवाया गया है वही पैंथर के डर के चलते शुकरवार को SMS स्कूल और सुबोध कॉलेज में छुट्टी कर दी गई थी शुकरवार सुभे आठ बजे पैंथर वही पासी स्थित आरजे 14 रेस्टोरेंट में घुस गया था गौर तलब है कि पैंथर जैपुर के रिहाईशी इलाकों में घुस आया था सप्ता के आखरी कारोबारे दिन शेयर बाजार बढ़त के साथ खुला Bombay Stock Exchange का प्रमुक इंडेक संसेक्स 227.3 अंग बढ़त के बाद 40808.74 के स्तर पर खुला वही National Stock Exchange का निफ्टी 62.80 के बढ़त के बाद 12.34.60 के स्तर पर खुला विदान्ता Limited, Tata Motors, Tata Steel, SBI, Yes Bank और Ultratex Cement के शेयर हरे निशान पर खुले वही Z Limited, भारती Airtel, Sipla, BPCL और कोटक महिंद्रा बैंक के शेयरों में गिरावट देखी गई खबरों का सिलसिला जारी रहेगा देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही है The Angle